पूरे देश में आज एआई वाली उस सीईओ और उस मां की चर्चा है जिसने अपने बेटे को महज एक गुस्से के चलते न सिर्फ मार डाला बल्कि सूटकेस तक में बंद कर दिया। जी हां, Bengaluru में एक स्टार्टअप ऐप कंपनी की सीईओ सूचना सेठ को उसके 4 साल के बच्चे के कथित तौर पर हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। अपने ही बच्चे की हत्या के मामले को लेकर के सीईओ सूचना सेठ को गोवा की सर्विस डिपार्टमेंट में उस वक्त 4 साल के बेटे के कथित तौर के हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया गया जब वो फरार होने के लिए तैयार थी और उसने टैक्सी मंगा ली थी। वो Bengaluru की ओर भागने वाली थी, लेकिन उससे पहले ही होटल स्टाफ की सूचना के बाद उसे पकड़ लिया गया। दरअसल कर्नाटक के चित्रगढ़ में एक हैरान करने वाला ये मामला सामने आया है और ये हत्याकांड इतना विभत्स है कि हर व्यक्ति हिला हुआ है। दरअसल इसमें एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंपनी की महिला सीईओ ने अपने ही मासूम बेटे को हमेशा के लिए गहरी नींद पर सुला दिया। महिला बेटे के शव को बाकायदा बैग में डाल करके गोवा से कर्नाटक की रफ्तार पकड़ने वाली थी, लेकिन पुलिस ने उसे बीच में ही गिरफ्तार कर लिया। महिला के पास से न सिर्फ शव बरामद कर लिया गया है बल्कि उसे गिरफ्तार तक कर लिया गया है। पुलिस ने इस मामले में कहा है कि आरोपी महिला सूचना सेठ की शादी आज से तकरीबन 13 साल पहले हुई थी, लेकिन उसका पति के साथ मामला ठीक नहीं चल रहा था। साल 2019 में उसका मासूम बेटा पैदा हुआ और 2020 में उसका अपने पति के साथ विवाद शुरू हो गया। मामला कोर्ट कचहरी तक पहुंच गया और उसके बाद दोनों ने तलाक ले लिया। कोर्ट ने आदेश दिया कि मासूम अपने पिता के साथ मिल सकता है और महिला को पति से उसे मिलवाना ठीक नहीं लगता था। वो हर बार अपने पति से उस बच्चे को नहीं मिलाना चाहती थी और चूंकि बच्चा जिद कर रहा था इसीलिए उसने गोवा के उस होटल में न सिर्फ उसे मार डाला बल्कि उसे बैग में पैक करके उसकी लाश ठिकाने लगाने के लिए निकल पड़ी। दरअसल Suchana Seth the mindful AI lab की संस्थापक है। आप समझिए कि वो सीईओ है और एआई जैसे एडवांस टेक्नोलॉजी की कंपनी चला रही थी। वो 4 साल से ज़्यादा समय से एक ऑर्गेनाइजेशन का नेतृत्व कर रही थी जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में तरक्की का केंद्र बना हुआ था। सूचना सेठ ने 2 साल तक बर्कमैन क्लेन सेंटर में भी एक सहयोगी यानी एक असिस्टेंट के तौर पर काम किया। उसने बोस्टन मैसाचुसेट्स में भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रिस्पॉन्सिबल मशीन लर्निंग एथिक्स और गवर्नेंस में योगदान दिया है। The mindful AI lab की स्थापना से पहले सूचना सेठ Bengaluru में बूमरैंग कॉमर्स में एक सीनियर डेटा एनालिसिस्ट थी।
यहां वो अपने ऑप्टिमाइजेशन और इंटेलिजेंस के लिए डाटा संचालित उत्पादों को डिजाइन करती थी, यानी बहुत बड़ा काम कर रही थी और एआई के क्षेत्र में उन्हें बहुत ही नाम भी कमा लिया था। इस दौरान सूचना सेठ ने 2 पेटेंट भी हासिल कर लिए थे, यानी 2 बड़े इन्वेंशन उन्होंने कर रखे थे। सूचना सेठ इनोवेशन लैब से भी जुड़ी हुई थी। सूचना सेठ कंपनी के डाटा साइंसेज ग्रुप में सीनियर एनालिस्ट कंसल्टेंट के रूप में भी काम कर रही थी। सूचना ने कलकत्ता विश्वविद्यालय के खगोल भौतिकी के साथ प्लाज्मा भौतिकी में भी विशेषज्ञता हासिल की थी। भौतिकी में उसने मास्टर्स की डिग्री ली थी। साल 2008 में सूचना ने फर्स्ट क्लास ऑनर्स हासिल किया था। सूचना सेठ ने बाकायदा Ramakrishna Mission Institute of Culture से फर्स्ट रैंक के साथ संस्कृत में पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा लिया और कोलकाता के भवानीपुर एजुकेशन सोसाइटी कॉलेज में फर्स्ट क्लास के साथ भौतिकी ऑनर्स में यानी फिजिक्स ऑनर्स में ग्रेजुएशन की डिग्री ली। अपने कॉलेज के दिनों में वो क्विज कंपटीशन में भी हिस्सा लेती थी और हमेशा टॉपर रहती थी। उसके बारे में बताया जा रहा है कि ये सब कुछ उसने पूरा कांड अपने बेटे के साथ इसलिए किया क्योंकि उसे बच्चे का पिता से मिलना बिल्कुल पसंद नहीं था। वो गोवा आई तो यूं घूमने के लिए थी, छुट्टियां मनाने के लिए आई थी, लेकिन इसी बीच में उसके हाथ से वो हो गया जिसकी चर्चा आज पूरे देश में हो रही है और इस सीईओ की चर्चा के साथ साथ लोग इसे लानतें भी भेज रहे हैं। वहीं पुलिस अब इसको रिमांड पर लेकर के इसे पूछताछ कर रही है और बेटे के मारने का असल कारण जानना चाहती। इसके अलावा पुलिस ने अब बेटे के पिता से भी संपर्क किया है और पिता को बुलाकर के भी पूछताछ करेगी और इस पूरे मामले का खुलासा करेगी। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ। नमस्कार।